अब मजदूरी तो करनी पड़ेगी ना दो दो बच्चे हैं उनकी फीस भी देनी है पढ़ने के लिए दो बेटियां है शादी के लिए एक बेटा है एक भी गुली भी नहीं देने के लिए अमरे पैसा नहीं है पैसट सो रुपे सेलरी मेरे को पेंचन दे रही है अब पैसट कि रेडी पर चाय बेच रहा है अब यहां मजदूरी कर रहे हैं कम सेगा 6700 रुपे जाड़ी तो मिलेगी हम कौन सा यहां पर रजबाड़े से पैदा हुए है पढ़ाई लिखाई करके मेनद करके अफसर बने थे लेकिन सरकार ने जहां से शुरुवात करी थी है वहीं पर हमने वहीं पुचा दिया इसने और यह बीजेपी की सरकार जो है यह सिरफ पुझी पतियों के खाते भरने के लिए है खटर साब बोलते हैं मैंने बड़ी लावनी करी है बड़ी यह करी है जरह करे पेंचन छोड़ेगा क्या हर्याना राज्य की इसको इतनी चिंता है हर्या अब से तो दिखाते हैं कि हम अरपा बहुत सारा पैसा है और दूसरी तब दिखाते हैं कि हम दिवालिया होने जा रहे हैं यह दो-दो स्टेट्मेंट क्या है MP को MLA को चार-चार बार की पेंचन और हमने अपनी सारी जिन्दगी जैदी 58 साल तक साकार को एक पेंचन देने म इसका दिवालिया होने पर आ जाएगी यह बीजेपी के नए कंसेप्ट आ गये हैं सिरफ बेवकूप बना रही है देश की जनता को और दुबारा अब लोगों सचेत हो जाओ वोट की चोट दे दो इनको जब तक वोट की चोट नहीं दो गए तो यह सुधरेंगे नहीं कां अगरिकों को कर दो कमजोर हमने जहां से जिंदगी शुरुवात करी थी वहीं पर आके पहुंच गए अब क्लास बन गस्री डफ्टर है अब बुढ़ापे में वकालत करेंगे तो वकालत करने में तो दस साल दुबारा फिर शुरुवात करनी पड़ेगी वहीं से 65 रुपे में अगर मैं बिमार हो गया तो इन्होंने आयूश में भी नहीं आएंगे हम तो पीले काड़ भी नहीं बनेंगे हमारे तो हम कहां जाएं तो बहुत